यह कहानी है 1938 केरली नाम के एक आदमी की Hungarian Army और वो उस कंट्री का बेस्ट पिस्टल शूटर था जितनी भी नाशनल चैंपियंशिप्स होई थी उस कंट्री में उसको वो जीट चुका था और सबको अल्मस्ट कंफर्म था कि 1940 में जो ऑलम्पिक्स होने वाले हैं उसने गोल्ड मेडल केरली को ही मिलेगा और उसने सालों से ट्रेनिंग करी थी उसको एक ही सपना था एक ही फोकस था कि मुझे अपने इस हाथ को दुनिया का बेस शूटिंग हैंड बनाना है बेस बनाना है बेस बनाना है और वो काम्याब हो गया उसने बना लिया बेस शूटिंग है सिर्फ दो साल का फक्त नाइटीन थर्टी एंट में एक आर्मी का ट्रेनिंग कैम चल रहा था क्योंकि वो आर्मी में था तो एक एक्सिलेंट हो गे उसके उसी हाथ में जिससे उसने गोल्ड मेडल जीतना था उसमें एक हैंड ग्रेनेट फट गे और वो हाथ चला गे जो उसका सपना था जो फोकस था सब खत्म उसके पास दो रास्ते थे एक तो ये कि वो बाकी की पूरी जिद्गी रोता रहे और कहीं जा गर गे छुप जाए या अपना जो गोल्ड था जिस पे उसने फोकस किया हुआ था उसको पकड़ गर गे रखिए तो उसने फोकस किया उसपे नहीं जो चला गया था जो उसके पास नहीं था उसने फोकस किया उसपे जो उसके पास था जो उसके पास था और क्या था उसके पास में एक लेफ आड़ एक ऐसा हाथ जिससे उन लिख तक नहीं सकता था एक महीने तक उसका हॉस्पिटल में इलाज चला, साथ के लिए और सही एक महीने बाद अभी ट्रेनिंग शुरू करते ही साथ के ट्रेनिंग के एक साल बाद, मतलब के 1939 में वो वापिस आया नाशनल चैंप्केंशिप्स हो रही थी मही पे हंगरी में और बाकी भी बहुत सारे पिस्टोई शूटर्स थे वहाँ पर उन्होंने जहां करके उसको कमराचुलेट किया आगी यार देखो ये होता है जजबा ये होती है स्पोर्ट्समेंट स्पेरिट कि इतना सब कुछ होने के बाद भी तुम यहां पर आए हो हमको देखने के लिए और हमारा उसला बढ़ाने के लिए किसी को नहीं बता था कि वो एक साल से अपनी ट्रेनिंग कर रहा था लेफ्ट हैंड की और उसने जवाब दिया मैं यहां पर तुम्हारा होसला बढ़ाने नहीं आया है तुम्हार साथ कॉंपीट करने आया हूँ तुमसे लड़ने आया हूँ तयार हो जो और कॉंपेटिशन हुआ पाकी सब वहाँ पर जितने भी लोग थे वो कॉंपीट कर रहे थे अपने बेस हैंड्स यह कॉंपीट कर रहा था अपने ओंणी हैंड्स ऌह जी काैट था तमाम तिन्से ओल्ड़ लगी हैंड्स वो जीए गया। लेकिन वो यहां नहीं रुपा। इसका गोल फ्लियर था कि मुझे इस हाथ को इस कंट्री का नहीं, इस पूरी दुनिया का बेक्श शुटिंग है बनाना है। उसने ना सारा फूबस रखा कर गए डाला 1940 पे जब उलम्टिक्स होने वाले थे। लेकिन 1940s के उलम्टिक्स कैशल होगा है। वोल्बार की बेसी है। फिर से कंसिशल है। इसने इमना सारा फोक उटा करके डाल दिया 1948 की ऑलम्टिक्स की। 1938 में उसकी एज थी 28 साल 1948 में उसकी एज हो चुबी थी 38 एर्स और जो यंगर जो प्लेयर्स आते हैं निकल करके उचसे कॉंपीट करना मुश्किल होता चला जाता है लेकिन मुश्किल नाम का यह वर्ड था ही दी उसकी दिखसरी वो गया कुरे वर्ल्ड के बेस्ट शूटर आयू हुए था है जो अपने बेस्थ रएफ रहे रहे देओ discriminated शब्म century नामन का रहा था और कॉंथ ही था अब्रै यह घंड की अड़र्वन ट्रौध तबहारा कंबडित ग्या उसमें और इस बार गोल्ड मेंडल कहुं जीता गहर लीड चार साल बाद दुबारा से और पूरी की पूरी हिस्ट्री को बदल करके रख दिया ओलम्फिक्स इस पर्टिकलर कॉंपिटीशन में उससे पहले किसी भी एटलीट ने लगातार दो गोल्ड मेंडल्स नहीं जीते अब किसी भी लूजर के पास चले जाओ उसके पास लिस्ट होगी बहानों की कि मैं इस वज़े से फेल हुआ अपनी लाइफ में इस वज़े से मैं कुछ नहीं कर पाया बहुत नभी लिस्ट है उसीत तरफ winner के पाश से ले जाओ उसके पास में हजार वजे होगी वो ना करने की जो वो करना चाहता है सिर्फ एक वजे होगी वो करने की जो वो करना चाहता है और वो कर जाएगा झाल झाल